इतिहास में ऐसा पहली दफ़ा हुआ है जब किसी पोप ने फ्रंट फूट पर आकर समलेंगिक शादे की हिमायत की हो पोप फ्रांसिस ने कहा है कि उन्हें लगता है कि समलेंगिक जोडो यानी सेम सेक्स कपल्स को सामान नागरिक अधिकार मिलने चाहिए बता दे कि यह टिपनी पोप ने एक डॉकुमेंटरी में दी है जानकारों का कहना है कि पोप की यह टिपनी समलेंगिक शंबंधों के वबिस्स को लेकर बहुत ही जादा साकरात्वक है पोप का साफ साफ कहना है कि समलंगिक लोगों को समात में रहने का पुर्ण अधिकार है यह दिखाता है कि पोप हर तपके के लोगों में बराबरी देखना चाहते हैं समलंगिक जोडों की हित में बात करते हुए डॉकुमेंटरी फिल्म में पोप फ्रांसिस कहते हैं कि समलंगिक भगवान के ही बच्चे होते हैं उन्हें एक परिवार में रहने का संपुर्ण अधिकार है सिर्फ समलंगिक होने के कारण किसी को भी परिवार से अलग नहीं कर देना चाहिए और ना है सिर्फ समलंगिक होने के कारण उनका जीवन धनिया बना देना चाहिए कॉटतल है कि Pope Francis के जीवन और काम से संबंदित इस film फ्रांसिको का प्रेमियर रोम फिल फेस्टिबल के एक अंग के रूप में होगा इस फिल्म में सिविल यूनियनों पर की गई पोप की टिपनियों के साथ-साथ उन्हें दो समलागिक पुरुशों को उनके तीन बच्चों के साथ चर्चा में भाग लेने के लिए प्रोसाहित करते हुए भी दिखाया गया है चकाचाग एक्सप्रेस से आदर्श की रिपोर्ट